मंदिर का काम बहुत विचार करके, बहुत गहराई से हमारे पूर्वजों ने, ऋषि मुनियों ने बहुत चिंतन करने के बाद मंदिर निर्माण किया था। और जो मंदिर का अर्थ है वो सिर्फ बिल्डिंग नहीं है, इमारत नहीं है। मन का दर, मन, हमारा मन और उसका दर यानी दरवाज़ा, जहाँ से मन के दरवाजे से प्रवेश किया जाता है उसको मंदिर कहते हैं। यानी मंदिर में आके हम अपने अंदर प्रवेश करते हैं। मंदिर में तो प्रवेश करते ही हैं, लेकिन मंदिर में प्रवेश करके हम अपने मन के अंदर प्रवेश करते हैं, अंदर। इसलिए आप देखिएगा कि लोग कहते हैं कि मंदिर में जाते हैं हम दर्शन करने, है ना, मंदिर में हम दर्शन करने जाते हैं। भगवान की मूर्ति है, पिंड है, प्रतिमा है, उसके दर्शन करने जाते हैं। सभी कहते हैं कि हम दर्शन करने जा रहे हैं। तो जब दर्शन करने जाते हैं तो मंदिर में जाके आप जब बैठते हैं तो आपकी आंखें क्यों बंद हो जाती हैं? आप तो दर्शन करने आए। दर्शन कैसे करेंगे? खुली आंखों से करेंगे। आंख खुली रहेगी तब तो देखेंगे ना, दर्शन करेंगे। लेकिन यहाँ स्वतः स्वाभाविक रूप से सबकी आंखें बंद हो जाती हैं। माताएं, आप लोग भी आती होंगी तो मंदिर में आके बैठ ही गई थोड़ी देर, कोई नहीं कहता है आंख बंद करिए, लेकिन आपकी आंखें बंद हो जाती है। तो आंखें क्यों बंद हो रही है? कौन बंद कर रहा है? वो भगवान बंद कर रहे हैं जो हैं उस जगह पे। वो कहते हैं तुम मंदिर तो आ गए हो, अब अपने मन के दर में प्रवेश करो, अंदर जाओ। अब उसके लिए आंख बंद करने की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि आंख ऐसी चीज़ है, जैसे आंख है, कान है, नाक है, हम्म, जीभ है और शरीर का स्पर्श है, लेकिन सबसे शक्तिशाली आंख है। जो चीज़ भी आप देख लेंगे, आंख तुरंत से दिमाग पे काम करने लगती है। देखने मात्र से कोई चीज़ देख लीजिए आप, है ना। जैसे कई बार लोग कहते हैं कि सुबह सुबह राम राम का वक्त है, क्या देख लिए, दिन खराब हो जाएगा।
तो देखने से क्यों खराब हो रहा है दिन? क्योंकि जो आप देखेंगे उसके अनुसार से दिमाग सक्रिय हो जाता है, दिमाग काम करने लगता है। अब जैसे एक छोटी सी बात, किसी को अपशब्द कहना, किसी की शिकायत करना अच्छी बात है या बुरी बात है? बुरी बात है। किसी को गाली देना अच्छी बात है, बुरी बात है? बुरी बात है, ठीक है। अब एक बात बताइए, आपको आपकी उम्र का कोई इंसान अपशब्द कह दे, शिकायत कर दे या गाली दे दे, तो आपको अच्छा लगेगा, बुरा लगेगा? बुरा लगेगा। लेकिन शादी ब्याह में आप लोग जो शादी करने आते हैं मेहमान लोग, उन लोग को भी आप लोग गाली देती हैं कि नहीं? शादी ब्याह में गाना गा गा के कितना शिकायत करती हैं, क्या क्या होता है,
वो तो खुशी से होता है।
खुशी से हुआ। अब दूसरी चीज, जो बड़ा आदमी कोई अपशब्द कहता है, वही बात वही शब्द एक छोटा बच्चा आपको कह दे तो क्रोध किस पे आएगा? अब यहां तीन है, आपके उम्र का कोई इंसान आपको अपशब्द कह रहा है, शादी ब्याह में माताएं भी मेहमानों को अपशब्द कहती है और गाली गाती है, और एक छोटा बच्चा भी आपको अपशब्द कहता है। इसमें तीनों में सबसे ज्यादा गुस्सा किस में आएगा?
जो नहीं जो मिडिल क्लास
बच्चे पर आएगा।
जो अपने एज का होता है
का है।
नहीं बच्चे पर आएगा।
हैं?
जो अपने एज का होता है एज का।
अपने अपने एज का जो होता है उस पे गुस्सा आएगा। किस पे आएगा? अपने उम्र के। क्यों अपने उम्र वाले से गुस्सा क्यों आ रहा है? बा, बात तो एक ही है, तीनों तो एक ही है, तीनों गाली है। कोई गाली गा रहा है, कोई बच्चा है गाली कह रहा है, कोई बड़ा गाली कह रहा है, तो गुस्सा क्यों आया? एक पे ही गुस्सा क्यों आया, तीनों पे क्यों नहीं आया? बताइए क्यों आया, क्यों आया बेटा?
क्योंकि ये एक हार्मोन रिलीज़ होता है मतलब बॉडी में जिसके अकॉर्डिंग हम उसको अकॉर्डिंग या फिर थ्रू हम अपने को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं।
हम्म, अच्छा, तो ये जब हम सामान्य उम्र के इंसान जब गाली देता है तो ऐसा हार्मोन रिलीज होता है बॉडी के अंदर, जिसको हम कंट्रोल नहीं कर पाते, काबू में नहीं कर पाते।
और हाँ, सच्चाई का पता लगाना चाहिए।
हाँ, मतलब बाबू कह रही है कि पहले सच्चाई का पता लगाना चाहिए कि गुस्सा क्यों किया, अपशब्द क्यों बोला, तब हमको कुछ करना चाहिए। लेकिन अब फिर प्रश्न ये उठता है कि सच्चाई का पता कौन लगाएगा?
हम लगाएँगे।
कैसे? आपका कौन सा शरीर का अंग पता करेगा? विचार विमर्श कौन करेगा? माइंड, दिमाग। यानी दिमाग जो सुनता है, आंखों के माध्यम से दिमाग देखे, चाहे कान के माध्यम से सुने, और चाहे कोई चीज़ चख के तब दिमाग को पता चले कि ये मीठा है, कड़वा है, नमकीन है, है ना। तो कुछ भी दिमाग, अब जैसे हम ये छुएंगे, आंख बंद है ऐसे छू लेंगे, मेरा आंख बंद है ऐसे छू रहे हैं, तो मेरे दिमाग को कुछ पता चला कि ये क्या है?
नहीं।
नहीं नहीं।
नहीं पता चलेगा। दिमाग को नहीं पता चलेगा कि ये क्या है।
चलेगा चलेगा
बस एक
अनुभव हो अनुभव से करेंगे ना हम
कुछ अनुभव होगा।
फीलिंग सी होगी कि कुछ चीज़ है।
कभी देखे होंगे तब।
यही है, इसी को कहते हैं स्पर्श। हम छू रहे हैं ना, स्पर्श कर लिए, तो स्पर्श से भी दिमाग को पता चलता है कि ये क्या है। देख लेंगे तब तो दिमाग को पता चल ही जाएगा। भैया कह देंगे शंख है, आंख बंद है, नहीं छू रहे हैं, लेकिन कहेंगे शंख है तो पता चलेगा। पता चल गया, सुन के भी पता चल गया, छू के भी पता चल गया, हो गया ना। यानी जो बात दिमाग में जाएगी तो दिमाग उस पर काम करने लगता है। अब आप सोचिए कि तीन लोग गाली दे रहे हैं, माताएं जब गाली गा रही हैं तो आपके दिमाग में गाली गई, आप क्रोध कर सकते थे, लेकिन आपके दिमाग ने कहा अरे खुशी की गाली है, ये तो रस्म है, ये तो नियम कानून है, ये तो गाया ही जाता है, रस्म है ये हमारा। तो तुरंत से आपका दिमाग शांत हो गया, क्रोध किया, शांत है बेटा, दिमाग शांत हो गया। अच्छा अच्छा ये रस्म है, ये तो गाते ही है, रीति रिवाज है, इसको तो गाना ही होता है, अच्छा चलो छोड़ो, तो क्रोध क्यों करना, बात खत्म। छोटा बच्चा है, गाली दे दे, तो आप क्या कहेंगे? आपके दिमाग में गाली गई, क्रोध जगेगा? क्रोध जगने वाला है, जग ही रहा है, दिमाग कहेगा अरे बच्चा है ना, छोटा बच्चा है, नादान है, उसको क्या मालूम है ना। तो तुरंत से जैसे ही दिमाग ने कहा वैसे ही क्रोध क्या हुआ, क्रोध की आग जलेगी। जो आपने कहा हार्मोन रिलीज होता है, आग जलती है, केमिकल रिएक्शन होता है, तो वो आग जलेगी नहीं जलेगी। लेकिन जब सामान्य उम्र का आदमी गाली दे, वही बात बोल रहा है वो भी, तो वो गया दिमाग के पास, दिमाग बोलेगा ये मुझे गाली दे रहा है, इसका मतलब ये मेरी बेइज्जती कर रहा है, अगर ये हमको देगा तो इसको सुन के दूसरे भी देंगे, समाज में जो मेरी प्रतिष्ठा है वो घट जाएगी, मेरी नाक कट जाएगी, ये सारा कौन सोच रहा है? माइंड, दिमाग। और दिमाग सोच के फिर क्या कहेगा? इस पे क्रोध करो, इसको भी डराओ, धमकाओ या गाली दो या कुछ करो, नहीं तो आगे और नुकसान होगा। तो आपके अंदर क्या होगा? क्रोध जन्म ले लेगा, ले लेगा ना बाबूजी, ऐसे ही होता है ना। तो आप बताइए कि गाली से क्रोध आ रहा है कि दिमाग के विचार से क्रोध आ रहा है?
माइंड के विचार।
दिमाग के विचार से आ रहा है।
यानी जो भी दिमाग में चला जाएगा, दिमाग उस पर काम करने लगता है। तो दर्शन क्यों करना, भगवान के पास क्यों आना? आंखों के सामने भगवान की प्रतिमा पिंडी देखे बैठ गए, देख लिया ना, अब देख के तुरंत से आंख स्वतः बंद हो जाती है। क्यों? क्योंकि इतनी अच्छी चीज देख लिए, अब आंख बंद कर लो ताकि उसकी जो यादें हैं वो अंदर ही रहे। होता है ना बाबूजी, स्वादिष्ट आपको गुलाब जामुन दे दिया जाए, आप खा लिए, उसके बाद से हम बोलेंगे थोड़ा लड्डू खा लीजिए, आप खाएंगे? <laughs> खाएंगे बेटा? क्यों क्यों नहीं खाएंगे? क्योंकि ज़्यादा स्वादिष्ट मिला, अब उसके बाद से कम स्वादिष्ट को नहीं खाएंगे। और कुछ लोग तो पानी भी नहीं पीते। क्यों भाई? थोड़ा स्वाद रहे मुंह में थोड़ी देर, तो पानी भी नहीं पीते, थोड़ी देर के बाद पानी पिएंगे। तो ये क्या है? वैसे ही है, भगवान के अपने गढ़ी माँ के पास आए, माँ के पिंडी के सामने दर्शन किया, बैठे, तुरंत से अपनी आत्मा अंदर से कहती है बंद करो आँख, इतनी अच्छी चीज़ देख ली है ना, अब बंद कर दो। जैसे ही आंख बंद, तुरंत से दिमाग कहेगा भगवान के पास आ गए हो, छोड़ो दुनिया को भूल जाओ, भगवान का नाम जपो, भगवान में रम जाओ, डूब जाओ। धीरे धीरे शरीर के अंदर, मन के अंदर वैसे ही सारी चीज़ें होने लगेंगी और भाव जगने लगेगा। जब आप शुरू में मंदिर आते हैं तो उतना मन नहीं करता, लेकिन जब थोड़ी देर बैठ जाते हैं तो उसके बाद जाने का मन नहीं करता। होता है ना माता जी? आ गए तो आ गए, किसी कारण से आ गए, लेकिन उसके बाद मन करे अच्छा छोड़ो बैठो, है ना। यानी हम क्या कर रहे हैं कि अच्छी चीज़ों का दर्शन करके अंदर उसके उतर जा रहे हैं। यानी जिसका साथ आप अपने से जोड़ेंगे, आप वैसा ही बनने लगेंगे।